सनातन धर्म में गंध सुगंध या खुश्बू का विशेश महत्म माना गया है आपके आसपास का वातावरण सुगंध में होता है तो आपकी सोच भी सकारात्मक होती है सुगंध से आपका मस्तिश्क बदलता है सोच बदलती है सुगंध विचारों की क्षमता पर असर डालती है मनुष्य के जीवन पर मन का विशेश प्रभाव होता है मन मुख्य तोर पर शरीर के चक्रों को प्रभावित करता है जिनकी संख्या साथ है दुनिया में रंग सुग सुगंध और शब्द तीन ऐसी चीज़ें हैं जो इन चक्रों पर सीधा प्रभाव डालती हैं मन की अवस्था के अनुसार सुगंध का प्रियोग किया जाए तो मन की जटिलताएं दूर की जा सकती हैं मन को अवसाद से बचाया जा सकता है सुगंद का सही प्रियोग हमारे जीवन पर बहुत बड़ा गहरा प्रभाव डालता है एक आगरता बढ़ती है, स्नायो तंत्र मजबूत होता है स्ट्रेस अवसाग जैसी बीमारियां दूर हो सकती है सुगंद का प्रियोग पूजा के दौरान इसी लिए किया जाता है ताकि हमारे काम करने, हमारे विचार की क्षमता मजबूत बनी रहे उस काम को करते समय हमारा मन शान्त हो सके हाँ, एक खास बात, हमेशा प्राकर्तिक और फूलों की सुगंद का ही प्रियोग करना चाहिए जिसका क्ष यानि कमरे में बच्चा पढ़ाई कर रहा हो या आप खुद जहां पढ़ रहे हों, उस स्थान पर सुगंद का प्रियोग जरूर करें लेकिर इस बात का खास ध्यान रखें कि सुगंद जितने हलकी होगी उतनी ही वो प्रभावशाली भी होगी हमकसर इत्र, पोफ्यूम या डियो का यूज शरीर की दुरूगंद को मिटाने के लिए करते हैं ताकि हमारा शरीर सुगंदित रहे, तरो ताजा सा एहसास होता रहे ऐसे में इस बात का विशेश ध्यान रखें कि अगर शरीर पर सुगंद का प्रियोग करना है तो इसे कलाईयों गर्दन के पीछे और नाभी पर किया जाए नहाते वक्त भी नहाने के पानी में सुगंद डाल कर नहाना उत्तम माना गया है जो लोग अविवाहित हैं, विद्ध्यार्थी हैं, उन्हें हमेशा चंदन की सुगंद का इस्तेमाल करना चाहिए जहां बैठ कर आप काम करते हैं, वहां धूप बत्ती जरूर जलाएं ऐसे स्थान पर चंदन या गूगल की सुगंद करनी चाहिए अगर आप मानसिक तनाव को दूर करना चाहते हैं, उत्तंस्वास्ते चाहते हैं तो सोने वाले कमरे में गुलाब या मूगरे की सुगंद का इस्तेमाल करें सोने से पहले अपनी नाभी पर चंदन या गुलाब की सुगंद लगा कर सोना चाहिए लेकिन हलकी सुगंद लगाएं, घर से नकारात्मक्ता को दूर करने के लिए सुभा शाम फ्रेंकिंसंस यानी लोबान या लोबान जलाएं इसे एक मिट्टी के पात्र में रख कर पूरे घर में घुमाएं अगर आप किसी प्रकार की पूजा उपासना कर रहे हैं देवताओं का आवाहन कर रहे हैं तो उसके लिए गूगल की सुगंद का इस्तेमाल करें इसके अलावा चंदन की सुगंद का भी इस्तेमाल किया जा सकता है इसी तरहां प्रेम के लिए गुलाब की सुगंद का इस्तेमाल किया जाता है डिप्रेशन दूर करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा सुगंद का इस्तेमाल करें कहते हैं जिसके जीवन में सुगंद नहीं उसके जीवन में शांती नहीं और जहां शांती नहीं होगी वहां सुख और सम्रधी भी नहीं रहेगी यानि सुगंध है तो शांती है और शांती है तो स्वास्त है सुख सम्रदी है जीवन में शांती के लिए सुगंध के महत्व को समझना है तो कुछ उपाय आप आजमा सकते हैं जोतिश के मुताबिक शुक्र ग्रह भौतिक सुख सुविधाओं का कारक माना गया है शुक्र मजबूत हो तो जातक अद्भुद सौंदर्य का मालिक होता है आत्म विश्वास भरपूर रहता है तो शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए पोफ्यूम या इत्र की सुगंद का प्रियोग करना चाहिए इसके अलावा शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को चमेली का तेल या चमेली के इत्र को पीपल के पेड़ पर छिड़कना चाहिए व्यापार या रोजगार में बढ़हत्री चाहते हैं तो दीपावली पर महालक्षमी जी की पूजा के समय मा को एक इत्र की शीशी अर्पित करें फिर उसी शीशी में से थोड़ा सा इत्र खुद भी लगा लें जब भी कारेस्थल पर जाएं तो उसमें से थोड़ा थोड़ा इत्र जरूर लगाएं व्यमसायक शेत्र में सफलता मिलती है यदि आप चाहते हैं कि आपका बटवा यानि पर्स, पॉकेट, वालेट हमेशा नोटों से भरा रहे तो उसके लिए आप अपने भूरे रंग के पर्स में 10 रुपए के 2 और 20 रुपए के 2 नोट चंदन के इत्र में लगा कर रखें वर्क प्लेस पर अपना प्रभुत्व जमाना चाहते हैं तो मोगरा, राधकीरानी या चंदन की गंद का इस्तेमाल करें देवताओं को प्रसंद करने के लिए मंदिर में चंदन, कपूर और गुलाब की गंद का या चमेली के इत्र का प्रियोग करें अगर आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो सफेद कपड़ों को पहन कर मंदिल में जाकर लाल गुलाब और शमेली का चित्र भगवान को अर्पित करें इसके अलावा कभी घर से बाहर जाएं तो अपनी नाभी पर थोड़ा सा इत्र जरूर लगाएं यदि गुस्सा ज्यादा आता है तो चंदन और मोगरे के इत्र का इस्तेमाल करें माइग्रेन या सिर्दर्द की समस्या हो तो चंदन या मोगरे की खुश्बू का इस्तेमाल करें चंदन या गुलाब की खुश्बू से रोज स्नान करना भी लाबदायक माना गया है घर में सुख शांती रहें इसके लिए भी चंदन या मोग्रे की खुश्बू का इस्तिमाल कर सकते हैं इस बात का विशेश ध्यान रखें कि सुगंध के लिए जिस धूब बत्ती, अगर बत्ती या इत्र का इस्तिमाल आप कर रहे हैं उसकी खुश्बू हलकी और भीनी भीनी होनी चाहिए मानसिक तनाव को दूर करने के लिए अच्छे स्वास्ते के लिए बेडरूम में और नहाने के पानी में गुलाब, रात की रानी, मोगरे की गंद का उपयोग किया जाना चाहिए सुगंद के बारे में धार्मिक माननेताएं, प्रियोग और जियोतिशिय धारणा या महत्व से अलग सुगंद को चिकित्सा के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है जिसे अरोमा थेरपी कहा जाता है ऐसा माना जाता है कि 80% तक खाने का स्वाद उसकी खोशबू पर ही निर्भर करता है तभी ये माना जाता है कि सुगने की शक्ती के खो जाने पर व्यक्ती के जीवन पर इसका व्यापक असर पड़ता है सुगने की शमता खो देना एक सुख के खोने के समान माना गया है हलांकि ये एक तरहां की बीमारी है जिसे अनोस्मिया कहा जाता है जिसका मनोवेज्ञानिक और शारिरिक प्रभाव भयानक हो सकता है तिलहाल सुगंद के संबंद में संक्षिप्त सारांश ये है कि आप अपने आसपास के वातावरण को सुगंदित रखें ताकि आपका मन, मस्तिश्क और स्वास्य सबमेश पूर्ति का संचार हो और जीवन स्वस्थ सुगंदित बना रहे झाल